नमस्कार बच्चों नमस्कार मेरा नाम तरुन अगरवाल है आप सभी का स्वहवत करता हूं असे से एड़ा पर कैसे हम सभी लोग मैं उम्मीद करता हूं सब अच्चे होंगे तो मैं उमिद करूं है कि अपको नमर स्बाइब आयरा टीजया मैं अटके ख़र अ कोरता देंगे तक अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जरू करिएगा ठीक है बच्छो जैसा आपको बता ही हमारा आफर चल रहा है भी सपोर्ट लॉक्डाउन अप्ट थर्डी परसें और फ्लस फाइब परसें एक्स्टा अप देखिए गईस अगर आप यह सब चीज है जो भी प्रोड़ेट आप पर्चेस करते हैं फिर टोक अबाट महापेक्स लाइफ क्लास्स टेस्स इबुक्स वीडियो कोर्सिस तो आपको कौन सा कोट लगाना है आपको एक तो यह वाला कोट दिया हुआ है आपको यहाँ पना सक्सेस या फिर इसके बाद आप यह वाले सकते हैं फैकल्टी कोड है मेरा यह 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 फैकल्टी कोड होते हैं यूग नाइन फाइफ ठीक है यहाँ पर आपको फ्लेट 30 परसंदो डिस्कॉंट मिनिमम मिलने वाला है ठीक है बच्चों तो कहां से पर्चेस करना है चीज़े अड़ा247.com अड़ा247.com की ओफिशल वे बता हूं परसंटेज किसी का सौ में मान बताना इस कॉल परसंटेज किसी का सौ में मान बताना इस कॉल परसंटेज ठीक है किसी का सौ में मान बताना इस कॉल परसंटेज अब परसंटेज में में कुछ चीज़े सीखनी होती है परसंटेज में में कुछ चीज़े सीखनी होत सबसे पहले बच्चे पताओ अगर कोई वी चीज परसेंटेज में दिया हुआ है कोई भी चीज अगर परसेंटेज में दिया हुआ है अगर इसको आपको फ्रक्षिन वैल्यू में चेंज करना है किसमें चेंज करना हो फ्रक्षिन वैल्यू में चेंज करना फ्रक्षिन वैल्यू को मतलब क्या होता है बिन संक्या बिन संक्या में अगर चेंज करना है तो किसका डिवाइट करना है आपको 100 का किसका डिवाइट करना है आपको 100 का अगर उल्टा करना हो माल देजिए अगर आ करोगे 100 का समझ में आ गया बच्चे जैसे एक्जाम्पिल के तौर पर जैसे 25 परसेंट आपका दिया हुआ है 25 परसेंट की मैंने बूलू फ्रेक्शन वेल्यू बताईए फ्रेक्शन वेल्यू का मला भिन संग्या तो अगर परसेंटेज को फ्रेक्शन में चेंज करना होगा तो आपको 100 का डिवाइट करना होगा that is called 1 by 4 यह होगी आपकी फ्रेक्शन वेल्यू इसी परकर मेरे प्यारे बच्चों अगर आपसे पूछा जाए 20 परसेंट का फ्रेक्शन वेल्यू बताईए तब क्या करोगे बच्चों आप क्या करोगे आप यह करोगे कि आपना पहले पहले इसको सही करोगे 16 ती यह 48 और दो 50 यह हुगा 50 by 3 परसेंट 50 by 3 परसेंट पहले इसको मिक्स फ्रेक्शन को नॉर्मल आप फ्रेक्शन में लेकि आए 16 त्रीजा 48 प्लस 2 50 by 3 और परसेंट हटाने के लिए 100 का आपको डिवाइट कर दिया आपने तो यह 1 बार यह 2 बार तो फ्रेक्शन वेल्यू कितनी होगे इसकी 1 by 6 तो आप समझ पा रहे होंगे समझ पा रहे होंगे समझ पा रहे होंगे कैसे फ्रेक्शन वेल्यू निकाली मैंने इस एक एक्जाम्पिल ले ले लेते हैं जैसे 11 1 by 9 परसेंट की आपको फ्रेक्शन वेल्यू निकालनी है तो क इस इट के लिए टू एवरिवन मैं उम्मेट करता हूं सही बच्चो चीज़े के लिए लोगी एक बटा नो एक बटा अच्छे ठीक है ठीक है अब यहां पर आपको कुछ चीज़े सीखनी है बच्चो दीए कुछ इंपोर्टेंट कुछ इंपोर्टेंट ब्रतिषत वेल्यू एंट फ्रक्षिन वेल्यू टेबल चीज़ेंगे कुछ इंपोर्टेंट परसेंटेज वेल्यू और उनकी फ्रक्षिन वेल्यू, का मैं आपको आपको टेबिल लिखके दे रहा हूं ठीक है बरी बास सम्वेस्ट जयसे माल लीजे बचो जैसे यह बताओ 1 है 1 उसकी % value कborn टेंटिट परसेंट हो गई हंडीट परसेंट पर्सेंट हो गई को बईसकी % वाइया जीसी बई 2 लिखाँ हुआ है 1 by 2 लिखा हुआ इसकी percentage value कितनी हो गई 50% होगे 100 का पुणा करते हुए 50% होगे बच्चे है ना इसी प्रकार जैसे माल लीजे आपका लिखा हुआ है 1 by 3 इसकी percentage value कितनी होगी 33 1 by 3% और अगर इसको decimal में लिखना है ना तो आप कितना लिखोगे पता है और करते हुए decimal में लिखना है तो 33.33% 33.33% इसी प्रकार अगर आपको 1 by 4 थोला में यहां लिखना होगी कर जाए यहां से यह 1 by 4 का percentage value कितना हुआ 25% इसी प्रकार 1 by 5 1 by 5 का percentage value कितना हुगा 20% ठीक है इसी प्रकार 1 by 6 1 by 6 का percentage value कितना हुगा बच्चो 16 2 by 3% 16 और इसको decimal में इसको क्या बोलते है 16 और 2 by 3 तो आए गई और 2 by 3 का divide करोगा तो 0.66 बर जाएगा इसको decimal में इतना बोल देते हैं 1 by 17 तो 1 by 17 का मतलब कितना हुथा 14 2 by 7 % होता है है ना और इसको decimal में कितना है का 14 14 तो हो गई अगर मैं decimal में देखू तो कितना है का 12.5 % 12.5 % इसको अगर मैं 1 by 9 को देखू 1 by 9 का fraction value कितना होगा 11 1 by 9 % और इसको अगर मैं decimal में लेके जाओ इसको अगर मैं decimal में लेके जाओ तो होगा 11.11 % 11.11 % समझ में आया बच्चे इसी प्रकार 1 by 10 इसी प्रकार 1 by 10 का percentage value कितना है 10 % 10 % अब यह और लिखवा हूँ आँ ठीक है पहले इसको नोट करेंगा तो बटा जितने भी मैं percentage value लिखवा रहा हूँ आपको इनकी fraction value आपको directly याद होनी चाहिए अगर किसी ना आपसे प्रकार 1 by 2 का से आया अपों 100 करते हुआ आया 25 % का 1 by 4 कैसे आया अपन 100 करते हुआ आया यह जो मैं जितना भी आपको value याद होनी चाहिए अगर किसी ना आपसे पूछ लिया कि 16 2 by 3 % की fraction value कितनी है तो क्या लोगे आप 1 by 6 या फिर किसी ना आपसे पूछ लिया कि 16.66 यह decimal value यह लेली 16.66 की fraction value कितनी है तो बोलो कि 1 by 6 या फर किछी ने आप से पूछ लिया कि 14.28 प्रतीशत की फ्रेक्शन वेल्यू कितनी है तो डारेक्टली पता होनी चाहिए आपको 1 by 14, समझ में आया बच्छे, 1 by 14, Is it clear to everyone? और इनकी साथात हमें और भी चीज़े सीखने को मिलेंगे, अभी वेट करो, बस आप पहले नोट करते रहो, जो मैं शिका रहा है चाहर हो आपको, पराबर नोट करो आप, ठीक है, आप देखो, जैसे 1 by 10 तक हो चुका है, अब देखो 1 by 11, 1 by 11 के परसंटेज वेल्यू का परसंटेज वेल्यू कितना होता है, 8 1 by 3%, 8 1 by 3, नीजे 3 है यह, 8 1 by 3%, और इसका डेखो 1 by 3 को डिवेट करोगे, तो 0.33% इसी प्रिकार 1 by 13, 1 by 13 का परसंटेज वेल्यू कितना होता है, 7, 7, 9 by 13 और decimal में क्या होता है, बच्चे इसका 7.69% 7.69% समझ में आया बच्चे देखिए आप देखो 9 by 13 के जिए आप डिवाइट करोगे तो पॉइंट लगाओ कि 90 आएगा ठीके 90 आएगा तेरा चिंग 80 तो 7.69% समझ में आ रहा है एसी 1 by 14 का percentage value कितना होता है 7 1 by 7% 7 1 by 7% 7 1 by 7% और इसका पॉइंट में कितना होता है 7.14% पॉइंट में कितना होता है बच्चे 7.14% 7.14% इसी पेर का लास्ट 1 by 15 1 by 15 का कितना होता है 1 by 15 का कितना होता है 6 2 by 3% समझ देखिए बटा 6 2 by 3% और दिशंबलब में कितना होता है 6.66% ठीक है इसी प्रिकार है 1 by 16 1 by 16 कितना होता है 16 96 96 1.4% और दिशंबलब में कितना होता है 6.25% 6.25% ठीक है 6.25% समझ मैं तो मैंने एक से लेकर स्टार्ट का एक बटा दो एक बटा तीन एक बटा चार एक बटा पांच कहां तक एक बटा 16 तक तो आपको या रखना है यह बहुत इंपोर्टन चीजे लिख वाय रहा हूं इसके लाब आभी कुछ चीजें है जो आपको पता होनी चाहिए ठीक है इसके अलाबा भी आपको कुछ चीजें जो पता होनी चाहिए बच्चो जैसे 2x3 ये भी इंपोर्टन चीजे 2x3 का परसंटेज वैल्यू कितना होता 66 2x3% मैं आपको नोड करने का मौका दूंगा रुख जाहिए और इसको दिसम्बलम में कितना वोले 66.66% ठीक है इसी प्रकार अगर आप से कोई पूछ ले कि 3x8, 3x8, 5x8 और 7x8 ये तीन चीज और आती है ठीक है देखो मेरी बास समझना मेरे प्यारे बच्चो 3x8 का कितना होता है बच्चे 36-37% और इसको बोलते कितना है दिसम्बलम में 37.5%, इसी प्रकार 5x8 का कितना है 62 and 2% कि और इसको दिसम्बलम में कितना वोलेंगे 62.5% इसी प्रकार 87x2, दिसम्बलम में कितना वोलेंगे 87.5% समझ में आ गया बच्चे तो यह कुछ चीजे हैं जिनको आपको याद हैंगे इनकी सायता में बताऊं क्या क्या और हेल्प हो सकती आपकी इनके इनके इलावा ठीक है आप इनको नोट कर लेजिए यह आपका पूरी अर्थमेटिक का सार है बच्चों अगर आप यह सिख गई कि परसेंटिच और फ्रेक्शन वेलू याद आपने रख ली के वल इनी वेलूस को जितनी मैंने लिखवाई हैं आपको इनी से आपकी नईया बार हो जाएगी और इनकी हेल्प से क्याकर नई चीज़े आपको आपने नोट कर लीजे इसके लब आगला वाला नोट करने का म क्याद से कर दो में लृत बार जाद आपको में में रड़ा हिए लिए प games you इसको नोट करिए अब देखुआ इनकी राधा से मैं और क्या चीज सीखने को मिल सकती है जैसे एक बाद इक्ची बता बिटा मैं एक्ची बताओ 1 by 8 याद था न आपको 12% तो यहां भी अप्टिप्लाइ थी कर दीजे, आप भी 3 कर दीजे, अब भी 3 कर दीजे, ना साले बारा का तीन गुणा कितना होगा दो को बारा का तीन गुणा चातिस दिल का तीन गुणा डिल तो चातिस और डिल कितना होगा साले साथिस साले साथिस परसंट ऐसे करना होता है ठीक है अच्छा फाइब बारा एट है तो यह इसका कितना गुणा हो रहा है यह इसका पा तो ये भी कितना 7 कितना हुआ बारा सत्य चौरासी और साले तीन चौरासी और साले तीन साले सतासी 87.5% समझ में आया बच्चे के लिए रूरी है बाते तो अगर आप जिसे जिसे आपको याद क्या रखना है जिसे 1 बाइ 8 का वेल्यू आपको 17.5% पता है różnychishes वह तो मैंने दिखाया कैसे आया लेकिन याद होना चीए आगर आप इसको solve करके निकाल रहे हो 37.4 और 1.5 प etti आगर आप ऐसे निकाल रहे हो तो समझ लो फिर बच्चोो आप उस लेविल के स्टूडं नहीं हूँ आप अच्छी तरह आप सकम समय में questions को deal नहीं कर पाऊगे ठीके तो यह values आपको याद होनी ही चाहिए समझ मारा यह value आपको याद होनी चाहिए भचो समझ मारी मैं आपसे क्या कह रहा हूँ ठीके जिसे माल दीजे मेरे प्यारे भचो आप कहीं question कर रहे हूँ आपका आगया 28.56% आगया 28.56% आगया चीके और माल लीजे आपका आगया 44.44% यह आपका आगया मैं आपको बोलू इनका percentage fraction value बताईए तो कैसे करोगे बताऊ जरा एक बार आपका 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 आपक अब आप यह देखो कैसे निकाल आपने एक तरीके तो यह आपको थोड़ी प्राक्टेस से आएगा दो यह बताओ आपने पड़ा 14.28 परसेंट यह मैंने लगवाया था भी यह याद होना चीए 14.28 इसकी फ्रेक्शन वेल्यू होती है 1 by 7 की तो आपको इसका निकालना 20 यह इसका डबल है डबल डबल है यह 28.56 डबल है बच्चे इसकी कितनी हो जाएगी 2 by 7 हो जाएगी इसका भी आप डबल कर दो इसका भी आप डबल कर दो जिसे आप मुझे बताओ 11.11 परसेंट की फ्रेक् वेल्यू ठीकर तो यह इसका चार गुना है न तो इसका भी चार गुना कर दो तो 1 by 9 का 4 गुना करेंगे तो 4 by 9 आएगा नहीं आएगा बंच्चे बताइए 4 by 9 आ इनहीं आएगा ब क्शे बताईए समझ मेहारी यह बात यह नहीं तो जैसे अगर बड़े बले बले फ्रेक् एक बाए आप इसको देख लीजे, जैसे माल लीजे आप कहीं कोशन कर रहे हूँ, और percentage value ऐसे आगया माल लीजे, 116.2.3%, ये percentage value आगया, और आपको fraction value इसकी निकालनी है, क्या निकालनी है, इसके fraction value निकालनी है, तो आप ये देखो, last में लिखा क्या, 16.2.3% लिखा हुआ है लास्ट में क्या लिखा हुआ है, 16.2.3% लिखा हुआ है, तो यार ये वाली percentage value तो मैंने आपको चार्ट में लिखा ही नहीं है, तो इसको कैसे निकालो कि directly, मैं बता हूँ, जो लास्ट में 16.2.3% लिखा हुआ है, ये तो हमारे चार्ट में है ना, इसको अलग कर दो, तो 11 116 में 16, 2.3 अलग कर दिया, यहां कितना बचा 100%, बचा नहीं बचा 100%, इन दोनों को plus करोगे तो यह value आएगी, 116, 2.3%, तो 100% की fraction value कितनी होती है, 1 होती है, और 16, 2.3% की fraction value, 1.6 होती है, दोनों को add करेंगे, तो 7.6 आएगा नहीं आएगा, बताएगा, बताएगा, तो इसकी fraction value कितनी होगी, 7 बटाच है, इसकी fraction value कितनी होगी, बच्चे, 7 बटाच है, समझ में आ रहा है, यही परिकार जैसे मान लीजे, मैंने आपसे पूछ लिए 362, 3 प्रतीशत, इसकी fraction value मैंने पूछ ली, अब इतनी बड़ी percentage तो आपके चार्ट में हैं, लेकिन आप यह देखो जो लास्ट में लिखा हुआ है, 662 by 3 परसंट, यह तो आपके चार्ट में है, यह तो आपके चार्ट में, इसको अलग कर दो, 662 by 3 परसंट को अलग कर दो, 662 by 3 परसंट को अलग कर दो, ठीक है, और 300 परसंट को अलग कर दो, ठीक है, अब 300 परसंट की fraction value कितनी होती है, 3 होत तो इसका आपको आना चीज़े हैं यह बेसिक चीज़े हैं जिनको आपको आना चीज़े है कोशन पर्सनेजर सीखने से पहले यह बेसिक फंडामेंटल चीज़े आपको नहीं अगर पता हैं तो कोशन यह इनको आपको होना चीज़े है हाओ हुआ हाँ बहुँ झाल ठीक है अब देखो और चीजा में क्या सीख नहीं है बच्चो देखो टाइफ फर्स्ट टाइफ फर्स्ट देखो समझना माले नहीं से अगर मैं बोलूँ A is what percent of B है ना या वर हिंदी मैं बोलूँ A A, B का कितना प्रतीशत है A, B का कितना प्रतीशत है कोई भी चीज़ अगर प्रतीशत में निकालना होता है तो 100 का गुणा करती करते है तो बोला गया A, B का कितना प्रतीशत है A, B का कितना प्रतीशत है ठीक है तो इंग्लीश वाले समझो उदर है तो आपको percent निकालना है तो या रगना percent निकालने के लिए into 100 तो हो नहीं होना है किसी भी आलत में इंग्लीश वाले बच्चे जो नाम पहले आ रहा है या रगना हमेशा जो नाम पहले आ रहा है वो numerator होगा जो नाम बाद में आ रहा है वो denominator होगा तो तो हिंदी वाले समझो आपको percent compare किस से हो रहा b से हो रहा b का कितना percent है जिस से compare होगा वो value नीचे आएगगी , एब का कितना percent है तो a b का कितना percent है भई a by b in 200 ठीकित है भई How much more or less percentage of B ठीक है मतला A-B से कितना percent कम या जादा है देको यार मेरे भाई मैं आपको बोलू, मेरी salary आपसे कितना रप़े जादा या कम है तो ज्यादा कम निकालने के लिए difference जी है न, difference तो यहां भी percent पूछ रहा है आपसे multiply so तो बच्चे यहां पर अगर more or less world आ गया है मनला ज्यादा या कम, यह ज्यादा कम का मतलब क्या difference तो यह रखना ऊपर तो difference लेते हैं, ऊपर तो difference लेते हैं, A और B का जो भी difference होगा, ठीक है, A और B का जो भी difference होगा, अब यह तो compare किससे हो रहा है, A की सहली B से, कितना percent ज्याद देंगे, ठीक है, समझ में आया, जैसे example मैं आपको बोलू, मैं बोलू, A की सहली 1.500 रुपे है, B का सहली 200 रुपे है, तो मैं बोलू, in how much percent, in how much percentage, a salary, a salary more or less than B, मैं बोलू, A का सहली B से कितना percent ज्यादा या कम है, किसका salary A का, B से ज्यादा या कम, पहले तो ज्यादा कम कभी भी देखो, तो difference लो पहले difference, इंटू 100 तो करना ही करना है, तो यह बताओ, A का salary B से कितना कम है, less, कितनी कम है, 50, तो जो percentage आएगा ना, बच्चे वो less का तो 100 से 200 काटा आपने दो बार, और 250 कितनी काटा आपने 25 बार, 25 परसेंट आपका answer आजाएगा, 25 परसेंट आपका answer आजाएगा, समझ में आया, कहने का मतला, जब भी question में, percentage पूछ रहा हो, और more world हो, या less world हो, तो percentage कैसे निकालेंगे, गुणा 100 तो करना ही करना है, उपर क का लोगा different, और नीचे का लोगा जिससे compare कर रहे है, जिससे क्या कर रहे है, जिससे तुलना करने की बात हो रही है, compare, समझ में आगया बच्चे, जिससे तुलना हो रही है, समझ में आगया, जिससे मैं आपको बोलू, पी की सेलरी 500 रुपे है, और क्यू का सेलरी 200 रुपे है, है ना, तो मैं आप से, पूछू कितना, पी का सेलरी क्यू से कितना परसन ज्यादा या कम है, कितना परसन ज्यादा या कम है, पी की सेलरी क्यू से, तो कितनी ज्यादा है, यह बताईए, कितनी ज्यादा है, तीन सो लेकिन % में निकालना है, तो 300 जादा है कितने से? 200 से, भाई, compare तो Q से हो रहा है न, तो difference उपर आएगा, और Q का salary नीचे आएगा, इंटू 100 तो करना ही करना, यह तो आपको पताईए, तो कितनी जादा, 1500% जादा है P की salary Q से, 1500% जादा है P का salary Q से, समझ में आ गया, तो कभी भी कोशन में अगर आपको percentage पूछ रहा है, अगर आगे गलती मत करने न, कभी चीवन में, अगर कभी भी कोशन में आपका percentage पूछ रहा है, more या less, तो क्या करोगे, इंटू 100 तो करना ही करना है, यह तो लिकित है, यह तो डंके की छोट पर, इंटू 100 तो करना ही करना है, ऊपर क्या लेना है, ऊपर क्या लेना है, हमेशा difference, जो भी value दियो, A और B, जो भी value दियो, उ इससे आप compare कर रहे हो, समझ में आगी बात, ठीके, ठीके बच्चे, यह होगे, टाइप बना, आप नेक्स टाइप और सीखेंगे, देखो, यह बहुत important टाइप बता रहा हूं, नेक्स टाइप, टाइप 2, किसी प्रतिशत, किसी प्रतिशत value का, increased, किसी प्रतिशत value का increased और decreased होना, किसी प्रतिशत value का increased या decreased होना, अब अगर किसी प्रतिशत value increased और decreased होती है, तो कैसे आपको समझना है चीज़ हो, जो को मैं बताता हूँ, जैसे मैं आपको बोलू, किसी की salary 25% बढ़ गई, बढ़ गई 25%, 25% salary बढ़ गई, तो यहाँ पर जो percent है, वो increase हो रहा है, नहीं हो रहा ह तो यहाँ हमेशा यहाँ रगना बचे, हमेशा यहाँ रगना, हमेशा यहाँ रगना, सबसे पहले 25% की fraction value करो, कितना हुआ, एक बटे 4, यह तो आपको पता हो, कि 100 का divide किये, बढ़ गई है तो उपर वाला plus, अगर minus हो जाती तो उपर वाला minus, याद क्या रगना है बच्च इंडियों बोलते प्रारंबिक है ना, और उपर वाली value किसको सो करती है, result को, result, result को, तो यह बताओ, किसी की salary ratio में 4 थी, पुरानी salary 4 थी है, और result कितना हुआ, plus 1, result महला, एक से increased हो गई, तो उसकी नई salary कितनी हो गई, 5, उसकी नई salary कितनी हो गई, 5, उसकी नई salary कितनी हो मेरे प्यारे बच्चों 5, तो यहां पर एक चीज़ समझे, यदि कोई भी value अगर कोई भी percentage की value, कोई भी percentage अगर भढता है या घडता है, तो नीचे वाली value हमेंसा क्या होती है, मूल होती है, जैसे मैं आपका बोलू, उसकी salary 25% घड़ गई, मालो घड़ जा दी 25%, फिर फ्र और उपर वाली value क्या होती है, रिजल्ट, आप खुछ सोचो, आपकी salary पहले 4 थी, और आपकी salary एक कम होगी, तो आपकी new salary कितनी होगी, उस case में 3 होगी, 3 होगी, समझ में आ गया, समझ में आ गया, एक example और सेखते हैं, जैसे माल लीजे, इसको आप नूट कर लीजे वैसे, नूट कर लिए होगा, आपनी, जैसे माल लीजे मैं आप से बोलू, जैसे माल लीजे मैं आप से बोलू, माल लीजे, कि आपका salary, आपकी salary में 16 सही 2 बटा 3% का increasement हो गया, तो क्या करोगे आप, 1 by 6 लिखोगे, 1 by 6 लिखोगे, उपर वाला प्लस करोगे, उपर वाला प्लस करोगे, नीच वाली value क्या होगे, ओरिजनल, उपर वाली value क्या होगे, रिजल्ट, तो new salary कितनी हो जाएगी, new salary 6, 6 plus 1, 7, मैं आपका वोलू, आपकी pocket मनी 11, 1 by 9% कम होगे, 11, 1 by 9% कम होगे, fraction value कितना होगे, 1 by 9, कम होगे, उपर वाला minus, नीच वाली value क्या सो करती है, ओरिजनल, उपर वाली value क्या सो करती है, रिजल्ट, ठीक है, तो आपकी new salary कितनी हो जाएगी, new salary 9 से 1 कम होगे, 8 होगे, 8 होगे, 8, 8 होगे, नहीं होगे, 8, तो यहाँ पर क्या सीखरे हो आप, यहाँ पर क् percentage increased होता है, increased होता है, या कोई percentage decreased होता है, तो नीचे वाली value, तो नीचे वाली value जिसको आप हिंदी में हर बोलते हैं, या denominator, denominator वो हमेशा क्या denote करता है, वो हमेशा क्या denote करता है, वो हमेशा क्या show करता है, original, original को show करता है, रहा है किसको करता और इंचल को सो करता है मैं उमीद करता हूँ कि आपको बच्चो समझ में आ रही होगी तो हमने क्या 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 चीज चीज की मैंने आपको आज पूरा fraction conversion table समझाया कैसे percentage value है कितनी percentage value है क्या आपका importance है आपकी exam में ठीक है फिर उनकी साहता से मैं आपको नहीनी चीजे भी सिखाई है आपको कि जैसे 3.8 कैसे आया या 44.44% दिया इसका fraction value कितना होगा इसारी चीजे सिखाई मैंने आपको फिर मैंने आपको second tab बताया यह चीज जो मैंने आथा दिया था वैसे आपका कि A is what percent of B, B is what percent of A, how much percent more or less यह सार करते हैं इसको ठीक है तो आज के लिए इतना काफी रखता हूँ यह basic बात है ती जो आपको मैंने सिखा दी इन सभी किसायता से इन सभी बातों किसायता से हम लोग कल से सीरी कलिस करने वाले कोशन के साथ percentage का तो बहुत मजा आने वाला है बच्चों मैं उमीद करता हूँ आ अगर आपको इंगलिस का 22 अपरेल से स्टार्ट हो चुका है अगर आपको इंगलिस में कुछ प्राब्लम हो आप मैंम का आपको जोइन कर सकते हो कोड किया आपका U195 ठीक है और बच्चों आगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जरू करिएगा और जो बच्चा हमारे इस प्लेटफर्म पे नए है तो आपके अपने चैनल SSC एड़ा को सस्क्राइब करना बच्चों ना भूलिएगा ठीक है तो आज के लिए इतना ही काफी है फिर मिलते हैं इसी जोस के साथ इसी तरह के साथ ठीक है बच्चों तब तक के लिए पढ़ का खाल रखिये बाबाई फ्रेंड्स टेक क्यार अल दी बेस्ट